भयंकर गर्मी पड़ रही है, इसलिए आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी Aam ka panna recipe. तो यहाँ पे हमने लिया है कच्चा आम, इसे अच्छी तरीके से वॉश कर लिया है। थोड़ा सा लिया है ब्लैक पेपर पाउडर, थोड़ा सा मिंट लीव्स। तो सबसे पहले हम आम को बॉईल कर लेंगे। इसे बॉईल होने में पंद्रह मिनट लगेगा। अगर आपके पास टाइम नहीं है तो आप इसे कुकर में एक सीटी लगा करके बॉईल कर सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं हम पंद्रह मिनट बाद। तो देखिए आम जो है वो अच्छी तरीके से बॉईल हो चुका है। अब हम क्या करेंगे, इसका छिलका हटा करके इसका सारा पल्प निकाल के एक प्लेट में रख लेंगे और फिर उसके बाद हम पन्ना बनाने का प्रोसेस देखेंगे। अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE कर लें। रेसिपी पसंद आया करे तो वीडियो को LIKE ज़रूर किया करें। तो सारा पल्प जो है हम वो मिक्सी जार में डाल देंगे इस तरीके से देखिए। उसके बाद थोड़ा सा डालेंगे मिंट लीव्स, थोड़ा सा रोस्टेड जीरा पाउडर। जीरा पाउडर आप ऐसे रोस्ट करके थोड़ा सा दरदरा कूट करके यूज़ करें, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। थोड़ा सा डालेंगे हम ब्लैक पेपर पाउडर, एक चम्मच जाएगा इसमें शुगर, एक चम्मच सॉल्ट और बहुत थोड़ा सा पानी डाल करके हम इसका फाइन पेस्ट बना लेंगे इस तरीके से। अब ये पेस्ट हम एक बाउल में निकाल के रख लेंगे। आप इसे फ्रिज में एक दो दिन तक स्टोर करके रख सकते हैं। जब भी कुछ ठंडा पीने का मन करे तो आप दो चम्मच डाल करके इंस्टेंट पन्ना बना करके पी सकते हैं। ग्लास में जाएगा दो से तीन आइस क्यूब। उसके बाद इसमें हम डाल देंगे एक चम्मच ये पेस्ट जो बनाया था हमने। उसके बाद डाल देंगे हम ठंडा पानी। है ना आसान रेसिपी। अब इसे स्पून से हम मिक्स कर देंगे और गार्निश के लिए इसके ऊपर हम मिंट लीव्स रख देंगे। तो मेरा तो Aam ka panna बन करके तैयार हो गया है। आप लोग भी बनाइए और एंजॉय करिए। चीयर्स।